अस्सलाम वालेकुम guys and welcome back to my YouTube channel. मेरा नाम ज़ीशान है और आज की वीडियो में हम एक सवाल को डिस्कस करने जा रहे हैं और वो सवाल ये है कि हमने स्कॉलरशिप के लिए कम अमाउंट दिखानी होती है, ठीक है, और visa अप्लाई करने के लिए जो उनकी रिक्वायर्ड अमाउंट है bank statement अपनी प्रिपेयर करने के लिए जो कि ट्वेल्व लाख होती है, यानी अप्रोक्सीमेटली सिक्स थाउजेंड यूरो होती है, जो कि बारह लाख के करीब बनती है, ठीक है, तो वो अमाउंट शो करवानी होती है। तो हम इस चीज़ को कैसे मैनेज करेंगे कि हमने किस तरीके से स्कॉलरशिप के लिए कम इनकम दिखानी है, यानी एक्चुअल इनकम दिखानी होती है, क्योंकि पाकिस्तान में मेजोरिटी जो लोग हैं उनकी इनकम जो है वो जो टैक्स की जो लिमिट होती है उससे कम होती है, यानी कि छः लाख लिमिट है तो उससे कम वो शो करवाते हैं। तो वो उस लिमिट के अंदर रहते हुए किस तरीके से स्कॉलरशिप के लिए अपनी एक्चुअल अमाउंट दिखाएं और visa अप्लाई करने के लिए वो अपनी जो है जो रिक्वायर्ड अमाउंट है उसको जस्टिफाई भी करना होता है उन्होंने कि बारह लाख, पंद्रह लाख, बीस लाख उनके पास कैसे आए। तो उनके दिमाग में ये सवाल होता है कि अगर हम एम्बेसी में पंद्रह लाख, बीस लाख शो करवाते हैं तो हमारी bank statement जो है वो जो हम स्कॉलरशिप अप्लाई कर रहे हैं वो लोग भी देखेंगे कि भाई इसके पास बीस लाख रुपए हैं तो वो इसको स्कॉलरशिप ग्रांट करेंगे या नहीं करेंगे। तो ये सवाल उनके दिमाग में होता है। तो इस वीडियो के अंदर मैं इसी सवाल के ऊपर डिस्कस करने जा रहा हूँ। तो चलिए गाइस इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले गाइस एक चीज़ आपको मैं क्लियर कर दूँ कि आप जो स्कॉलरशिप अप्लाई करते हो उसमें वैसे आपकी ओवरऑल फैमिली की इनकम शो करवानी होती है, ठीक है। लेकिन अगर आप इनकम सर्टिफिकेट किसी एक इंसान का बनवाते हो अपनी फैमिली में से, यानी फादर का बनवाते हो, बाकियों का लिखवा देते हो कि वो अर्न नहीं करते, तो ऐसे भी चल जाता है, ठीक है। बेशक आपकी फैमिली में लोग अर्न करते हों, लेकिन अगर आप ऐसे लिखवा दो कि वो अर्न नहीं करते तो वो उससे भी काम चल जाएगा। लेकिन इसके लिए लाजमी है कि आपके डॉक्यूमेंट्स पहले जो आपके रिलेटिव इदारे हैं आपने उनसे बनवाना होता है, जैसे एफ बी आर से या तहसीलदार से, तो उसके बाद इसको मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स से इसको अटेस्ट भी करवाना होता है, उनका क्यू आर कोड लगा होता है ताकि इसको वो वेरीफाई कर सकें। तो ये बात तो यहाँ पे क्लियर हो गई कि फैमिली में से किसी एक बंदे के नाम पे आप सर्टिफिकेट बनवा के बाकियों को अनएम्प्लॉयड शो करवा के उसको आपने कहाँ से अटेस्ट करवाना है ताकि वो सर्टिफिकेट आपका एक्सेप्टेबल हो। कुछ लोग मुझसे ये भी पूछते हैं कि क्या हम एफिडेविट के ऊपर बनवा सकते हैं और ये चल जाएगा। तो पॉसिबल है कि कोई रीजन ऐसा एक्सेप्ट करे, लास्ट ईयर तक एक्सेप्ट कर रहे थे, लेकिन इस साल जो है काफ़ी सख्तियाँ हैं और लाजियो रीजन तो वैसे भी एक्सेप्ट नहीं करता। तो बेटर ऑप्शन यही है, आप इसको पहले अपने जो रिलेटिव इदारे हैं जो कि एफ बी आर है उससे इनकम सर्टिफिकेट बनेगा और आपका प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट जो है आपका ए सी ऑफिस या डी सी ऑफिस या फिर तहसीलदार मुख्तियार कार जिसको कहते हैं उसके ऑफिस से आपने बनवाना होता है। ये सब बनवाने के बाद आपने इनको मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स से लाजमी अटेस्ट करवाना है, ठीक है। उसके बाद ही आपके डॉक्यूमेंट जो है वो एक्सेप्टेबल होते हैं, ठीक है। स्कॉलरशिप के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड होते हैं एक स्लाइडली सी इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। एक तो आपका फैमिली रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट रिक्वायर्ड होता है, उसके बाद इनकम सर्टिफिकेट, फिर उसके बाद प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट या नो प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट आप जो भी बनवाते हैं।
और उसके अलावा कुछ रीजन्स के अंदर dov, सीमिया या फिर सेल्फ डिक्लेरेशन सर्टिफिकेट मांगते हैं आपसे, तो ये डॉक्यूमेंट्स आपके रिक्वायर्ड होते हैं। अब मेन टॉपिक के ऊपर आते हैं कि भाई आपने किस तरीके से इसको जस्टिफाई करना है कि भाई हमारी फैमिली में एक बंदा कमाता है और वो तीन लाख चार लाख जितनी भी इनकम शो करवा रहे हो आप, और उसके अलावा bank statement में पंद्रह बीस लाख शो करवाना है, ठीक है। अब यहाँ पे एक बात क्लियरली आप लोग को बताता हूँ कि स्कॉलरशिप और जो bank statement है दोनों का कोई भी लिंक नहीं होता। स्कॉलरशिप जो है आपकी वो नीड बेस्ड होती है, रीजनल होती है और वो डायरेक्टली अप्लाई होती है उस रीजन के अंदर जहाँ पे आपकी यूनिवर्सिटी है। जैसे कि सेपियंजा यूनिवर्सिटी है तो वो आती है लाजियो रीजन में, और लाजियो रीजन में जो डिपार्टमेंट है जिसको लाजियो डीसू कहते हैं या फिर डिस्को आप पढ़ लो, ठीक है, तो वो रीजन, उस रीजन के अंदर वो डिपार्टमेंट आपको वो स्कॉलरशिप दे रहा है। तो ये स्कॉलरशिप डायरेक्टली आप लाजियो डिस्को की वेबसाइट पे जाके अप्लाई करोगे, आपका यूनिवर्सिटी से डायरेक्टली कोई लिंक नहीं होगा, ना ही एम्बेसी से कोई लिंक होगा। यानी उस रीजन में जो डिपार्टमेंट स्कॉलरशिप दे रहा है उसकी वेबसाइट से आपका लिंक है, उसके लिए वेबसाइट के थ्रू आप अप्लाई करो, ठीक है। तो जो रिजल्ट अनाउंस होता है वो भी वही उसी की वेबसाइट पे ही अनाउंस होता है, यानी यूनिवर्सिटी को तब तक पता नहीं चलता जब तक फाइनली आपको ग्रांट नहीं हो जाती। यानी कि जैसे कि स्कॉलरशिप अनाउंस हो रही है मई के अंदर या जून के अंदर और आप जून में अप्लाई करो, ठीक है, तो उसके रिजल्ट्स आते हैं अगस्त में, प्रोविजनल रैंकिंग आती है, फिर सितंबर में उसकी फाइनल रैंकिंग आती है, फिर आपको वीज़ा अगर पहले मिलता है तो आप वहाँ जाके जो कुछ डॉक्यूमेंट्स रह जाते हैं जिसके अंदर ईजी सर्टिफिकेट होता है, तो इस तरह की चीज़ें जो होती हैं वो आप बाय हैंड बनाते हो, फिर उसके बाद सबमिट करवाते हो, फिर आपको फाइनली वो स्कॉलरशिप मिलती है। तो स्कॉलरशिप मिलने में टाइम लगता है, यानी कि वो दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च तक भी चले जाती है, तो इतना टाइम लगता है। तो तब तक आपके लिए फाइनल नहीं होती कि आपको स्कॉलरशिप मिली है, ना ही यूनिवर्सिटी को ये पता होता है कि आपको स्कॉलरशिप मिली है, ठीक है, तो ना ही एम्बेसी का इससे कोई लिंक है। यानी कि आपका जो डायरेक्ट लिंक है वो उस डिपार्टमेंट के साथ है, जैसे कि लाजियो डिस्को या इर्गो या जो कोई भी आप रीजन की स्कॉलरशिप ले लें तो उस रीजन के उस डिपार्टमेंट के साथ आपका लिंक है। तो जो भी डॉक्यूमेंट आप शो करवाओगे वो डॉक्यूमेंट्स डायरेक्टली उस डिपार्टमेंट के पास जाएंगे, ना वो यूनिवर्सिटी के पास जाएंगे, ना वो एम्बेसी के पास जाएंगे। यानी कि जो आप अपनी इनकम शो करा रहे हो, प्रॉपर्टी शो करा रहे हो, वो उस डिपार्टमेंट के पास रिकॉर्ड जाएगा और वो वेरीफाइड होंगे ऑलरेडी, यानी अटेस्टेड होंगे, लीगलाइज्ड होंगे। आपका जो मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स है तो वो उसको जो है उसमें कोई मुश्किल का सामना पेश नहीं आता, क्योंकि उनको पता है कि ये आपके कंट्री के अंदर एक ऑथोराइज इदारे से ये ऑलरेडी अटेस्ट हुए हुए हैं। फर्दर जो है इसकी लीगलाइजेशन वहाँ पे जो हमारी एम्बेसी है पाकिस्तानी, वहाँ पे इसकी लीगलाइजेशन वगैरह फर्दर डॉक्यूमेंटेशन होती है, फिर वो जाके सबमिट होते हैं। तो समझाने की बात बिल्कुल सिंपल सी है, वो ये कि स्कॉलरशिप के जो डॉक्यूमेंट्स आप प्रिपेयर करोगे वो डायरेक्टली उस डिपार्टमेंट के पास जाएंगे, ना यूनिवर्सिटी के पास जाएंगे, ना एम्बेसी के पास जाएंगे। जो आप उसमें लिखवाओगे, जो शो कराओगे, वो उस डिपार्टमेंट के पास जाएंगे उसका और आपका लिंक होगा। फिर वीज़ा लग के आप फाइनल डॉक्यूमेंट सबमिट कराते हो, फिर वो यूनिवर्सिटी को बताएगी कि भाई इस स्टूडेंट का जो है स्कॉलरशिप लग गया है और इसकी फ़ीस वगैरह माफ़ करके स्टाइपेंड दिया जाएगा और वही डिपार्टमेंट वो स्टाइपेंड वगैरह इशू करेगा, ठीक है, यूनिवर्सिटी इशू नहीं करती। दूसरी चीज़ है bank statement की, तो bank statement का जो है आपने यहाँ से pre-enrolment कर ली तो यूनिवर्सिटी वो समरी एम्बेसी को भी भेज देगी और आपको भी भेजेगी। फिर फर्दर जो अपॉइंटमेंट का जो सिनेरियो है वो रह जाता है। तो जैसी अपॉइंटमेंट आएगी आप अपनी bank statement प्रिपेयर करोगे, जितनी भी प्रिपेयर करनी है आपने 10 लाख, 15 लाख, 20 लाख, 30 लाख, वैसे रिक्वायर्ड जो है कम से कम 12 से 15 लाख रिक्वायर्ड होती है, ठीक है। तो आप अपनी रिक्वायर्ड bank statement के साथ जो आपकी इनकम का प्रूफ है और जो पैसे कहाँ से है उसका प्रूफ है, वो सारी चीज़ें ले आके अपनी वीज़ा फाइल में और अटैच करके वहाँ पे सबमिट करोगे। तो वीज़ा फाइल के लिए जो bank statement रिक्वायर्ड है उसकी जस्टिफिकेशन के लिए आप सिर्फ इनकम नहीं रख सकते, आप इनकम के अलावा दूसरे प्रूफ्स भी लगा सकते हो और उसको जस्टिफाई कर सकते हो। और स्कॉलरशिप अप्लाई करने के लिए सिर्फ इनकम शो करवा सकते हो, वो भी किसी एक फैमिली मेम्बर की, और उसके थ्रू बाकियों को अनएम्प्लॉयड शो करके आप स्कॉलरशिप में एलिजिबल हो सकते हो। वैसे स्कॉलरशिप में जो रिक्वायरमेंट होती है वो ये होती है कि ट्वेंटी थ्री थाउजेंड यूरो से कम इनकम होनी चाहिए, लेकिन बेटर ऑप्शन ये है कि इनकम अगर आपकी फाइव थाउजेंड यूरो से कम हो तो उतना ही बेहतर है, क्योंकि जितनी कम इनकम होती है उतनी जल्दी आपका स्कॉलरशिप की लिस्ट है उसमें नाम आता है। यानी जिसकी कम इनकम है वो फर्स्ट है, फिर उससे ज़्यादा वाला इनकम सेकंड है, फिर उससे ज़्यादा वाला थर्ड है, फोर्थ, फिफ्थ, इसी तरीके से जितनी इनकम बढ़ती जाएगी उतना आपका स्कॉलरशिप मिलने में रैंक में नाम पीछे आता रहेगा। तो गाइज आई होप मैंने आपको बिल्कुल क्लियरली समझा दिया होगा कि किस तरीके से स्कॉलरशिप के लिए आप कम पैसे शो करवाते हो तो आपका नाम स्कॉलरशिप में आता है, और किस तरीके से आप bank statement में ज़्यादा पैसे शो करवाते हो ताकि आप अपनी स्टडी के एक्सपेंसेस को कवर कर सकें। अब यहाँ पे कोई मिस कन्फ्यूजन का शिकार नहीं हो जाना कि आ, मेरे फादर की जैसे कि 10 लाख इनकम है यानी 5000 यूरो बनती है तो क्या मुझे स्कॉलरशिप नहीं मिलेगी? नहीं, ऐसा नहीं है। आपकी जितनी भी इनकम है एक्चुअल आप उसको शो करवाओ, ठीक है। स्कॉलरशिप सबको मिल जाती है, वो एक फॉर्मेलिटी होती है कि नाम पीछे आ रहा है, ठीक है। लेकिन एक दफ़ा जब आपका वीज़ा लग जाता है, आप वहाँ चले आते हो, आप अपने डॉक्यूमेंट्स प्रिपेयर करके टाइम पे सबमिट करवा देते हो तो सबको स्कॉलरशिप मिल जाती है। मैंने अभी तक कोई ऐसा इंसान देखा नहीं है जिसने टाइम पे सारी चीज़ें की हों, बेशक उसकी इनकम ज़्यादा बन रही हो, ठीक है, 5000 यूरो से भी ऊपर बन रही हो, लेकिन टाइम पे चीज़ें प्रिपेयर करके जब वो सबमिट करवा देते हैं तो उनको स्कॉलरशिप मिल जाती है। थोड़ा सा टाइम डिले होता है, यानी किसी को अगर जनवरी में मिल रही है तो जिसका नाम बाद में आ रहा है उसको मार्च अप्रैल में मिलेगी, तो थोड़ा सा डिले हो जाता है, लेकिन सबको लाजमी मिलती है स्कॉलरशिप। तो गाइस आई सपोज आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में मजीद इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।